चूलहा मिट्टी का, मिट्टी तालाब की, तालाब ठाकुर का इतिहास में संसदिये लोकतंद्र के इतिहास में ऐसे च्छना आते हैं जब ये कहना मुश्किल हो जाता है जो मीडिया के लोग पूछते हैं बाहर आईज और नोज ये मसला येस और नो का नहीं है मानियब सभापती जी, ये मसला हमारे देश की तारीख से जुरा हुआ है ये मसला इस बात से जुरा हुआ है, जो प्रधान मंत्री जी ने अभी बीते दिनों सेंट्रल हॉल में कहा था, कैन्वस बड़ा होगा, आकृती बड़ी होगी बड़ा कैन्वस है, लेकिन आकृती छोटी गड़ी जा रही है और ये इतिहास स्मरन करेगा, ये मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ अब नारी शक्ती वंदन अधिनियम मुरी तु समझ में नहीं आया कि ये लेजिसलेशन है या किसी तरह का धार्मी की गरंथ की एक उसका सिर्शक है क्योंकि बच्पन से पढ़ता आया इस देश में जब आपकी सरकार बीजेपी की सरकार नहीं थी जत्र नारियस्तू पुजियनते रमंते तत्र देवता पता नहीं देवता रमं करते हैं की नहीं लेकिन हमने इस लोग के बावजूद महलाओं का मॉलस्टेशन देखा घरे लुहिंसा देखी सबसे ज़्यादा रेप परिवार नम की संस्ता में देखा जिसका आकड़ा खुद सरकार देती है तो मुझको लगता है ये जो विरोदाबासी चडितर है हमारे देश का इस विरोदाबासी चडितर पर भी बात होनी चाहिए आज काफी सारी महलाएं हैं पत्रकार भी इस दर्शक दिरगा में इनको भी ये कहना चाहता हूँ कि हमारे कुछ सरोकार है इस देश में ऐसा नहीं चल सकता कि एक तरफ ये शलोक पढ़ा जाए और दूसरी तरफ हम उस जुबान को छोड़ दे जो संविधान से आती है मैडम संविधान राइट्स की बात करता है अधिकार की हमारी वोकैबलरी को क्या होता जा रहा है अधिकार दया किष्रीन ही में नहीं आएगा लेकिन पूरा का पूरा जो टेक्स्चर देखता हूँ वो दया किष्रीन ही बात होती है अधिकारों की बात कभी दया से नहीं होगी मानिए डेपटी चेरमन मैम चेर परसन मैम सौरी As per the delimitation commission 2008 हजार आठ हमारे पास जो सीट्स हैं 412 जेनरल सीट्स 84 एसीज 47 एस्टीज अब हम क्या कर रहे हैं इस बिल के माद्यम से 84 और 47 के अंदर वन थर्ड कर रहे हैं क्या यह अन्याय नहीं है एक्जिस्टिंग सीट्स में नहीं जो 33 परसंट आ रहा है उसके अंदर जिसका आकड़ा अभी के हिसाब से 136 सीट बैठता है उसमें सी एस्टी और ओबी सी की वेश्टा हो क्योंकि देखिए मैं आपके माद्यम से कहूं हर महिला के को बहुत मुश्किल से आगे पढ़ना पड़ता है यह आप भी जांकिए और खास करके पिछडे वर्गों की महलाएं अनुस्ची जाती जन जाती की महलाएं उनका हुची तो बिना हैंड होल्डिंग के लेकिन उन पिछरी जाती की महलाओं का क्या जिनके हैंड होल्डिंग के लिए ना हमारे धर्म गरंथों में कोई वेवस्ता है और ना आज की समकाली बाचीत में कोई वेवस्ता है रिटॉरिकली हम कुछ भी कह दें मेरा सिर्फ आपके महिला थी पत्थर तोरने वाली हमना सहबो गाली भाईया हमना सहबो गाली वहां से गया से निकल करके वो संसत तक पहुची क्या उसके बाद भगवतिय दे भी आप आई भूलन दे भी आप आई वो इसलिए नहीं आप आई कि हम आपको दोश नहीं देते हैं, हमारी वेवस्थाई संबेदन शुन्य है, मैं तो आग्रह करूँगा तमाम सात्यों को, आप किसी भी दल में हो, आज एक बार उससे बाहर निकल करके सोचिए, ये इतिहासिक छण, सचमुच इतिहासिक होगा, अगर हमने आज इतिहास को ब होना चाहिए, कि बड़े दूर फासले पे लोग खड़े हैं, अत्यंति पिछडी जातियों के लोग, मैडम, आप, अगर आपके माध्यम से मेरी बात पहुँच रही हो, आज मैं आग्रह करूँगा तमाम सात्यों से, चिंता ना करिए दलिये विप की, दलिये विप, समाज की बवस्ता पे भाड़ी होना चाहिए, इसलिए मैंने कहा समर्थन विरोध नहीं, आज भी मौका है, इसको सेलेक्ट कमिटी में भेज करके, S.C.A.S.T. और OBSीज को, ये OBSीज को इंकॉर्पोरेट किया जाए, नहीं, आज आप हम नहीं करेंगे, हम इतिहासी गुनहगार ह होंगे, मैं यकीन के साथ कहता हूँ, बाहर लोग वाच कर रहे हैं, कहेंगे कि तुमने क्या किया ये, ये विवस्ता ऐसे नहीं बदली जाती है, तो मैं आप से आग्रह करूंगा आपके माध्यम से, कि अपने दायरों से अलग हो करके, आप जब OBSीज की बात करते हैं, तो ये रेटारिक से आगे बढ़ना चाहिए, हमारी चिंताओं में आना चाहिए, ये नहीं होगा कि बाबा साथ भीम राओ, अम्बेद कर को माला भी पहनाए, और उनकी बात को आत्म साथ मा करें, ये जो फरक हमारे इसमें आ रहा है, इसे कई तरह के विरोधाभास का जन्म हो दिया, इंटर्सेक्शनालिटी, अब ये इंटर्सेक्शनालिटी को चुक्ए मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, आज मैंने सुबह इसका अनवाद बहुत धूंडा, उसके अनवाद में एक अनवाद आया, प्रतिछेदर, इंटर्सेक्शनालिटी का मतलब होता है, हम हर लेयर की एजनसीज, और उसके अंदर की क्या विधाये हैं, उसके आधार पर अपना चड़ितर, एफ़मेटिव एक्शन प्रोग्राम को ये देखना होगा, जो खास करके वंचित समाज की महलाये हैं, मैं उनके बारे में कहूं, आपको एक बार अपना नजरिया साफ करना होगा, अगर चश्मा लगाती है सरकार, धूब का चश्मा नहीं, अगर सचमुच का चश्मा लगाती है, तो उसके पावर बदलिए, उसको साफ करिए, और ये तै करिए कि आज जब हम यहां से उठें, तो एक कमिट्मेंट दें, OBC वर्क को, और ये मैं बार बार दूरा रहा हूं कि 33% को existing में मत incorporate कीजिए, it should be separate, नई विवस्था में, नया 33% without touching, STs and STs, ये करिएगा तो करंतिकारी कदम होगा, अक्सर हम लोग अपने privileges को नहीं देखते हैं, मेरा सरनेम एक privilege है, नीरज भाई का सरनेम एक privilege है, हमारे सरनेम ने हमें privilege दिया है, उन सरनेम को देखिए जिनके पास ये privilege नहीं है, I say, I say, मैं बहुत अच्छा किया, मैं ये कहना चाह रहा हूं, मैं चेर परसन, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि privilege का जो ब्याकरण है, वो खत्मी नहीं हो रहा है, मैंने पहले भी सदन में कहा था कि इस देश में, शायद there is nothing in name, but everything is there in the surname, उनके संघर्ष, उनका जीवन, कठिन लगातार होता जाता है, और एक एतिहासिक तथे बताओं, 31 में बिगम शेहनवाज और सरोजनी नाइडू ने संविधान बनने से बहुत पुर्व, इक्वल रिप्रेजेंटेशन की बात की थे, हम कहे को अटके पढ़े हैं 33 पर, मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है कि 33 के साथ क्या रिष्टा है हमारा, ये पचास क्यों नहीं हो सकता, ये पच्पन क्यों नहीं हो सकता, आपका पूरा का पूरा वर्ग चरीतर बदल जाएगा, आप नहीं चाहते हैं कि भगवतिया देवी यहाँ है, हमेशा एक खास सर मैं तो बार बार कह रहा हूं कि जो अलग अलग दलों में भी हैं, अगर वो पहुचे हैं यहाँ तक अपने संगर्श से, तो उनको आज ये आवश्यक्ता है, उनको ये भरोसा दिला आ जाए, कैसी कोई चीज आगे नहीं होगी, सब के लिए खुलेगा, आपकी ये जो नई पार्लेमेंट है हमारी, ये रंगी जादा होगी, इंद्र धन उसमें कई रंग होते हैं, हम ये कौन सा बिला रहे हैं, जिसमें ब्लैक और वाइट के बाद, शेड्स ऑफ ग्रे भी नहीं है, अगर हमारा अउदेश डिपेनिंग अफ डिमाकरिसी है, तो कदम उस दिशा में बढ़ाने होंगे, मैंने पहले भी कहा था कि 2010 में हमारा रिप्रिजेंटेशन देखिए, उसमें हमने SCST, OBCs and Minorities की बात की थी, और हम इसलिए नहीं कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि वर्ग चरीतर बदले, संसद सचोंच में पृतनिधितर की संस्था बने, जिसमें सब के आकार हों, सब की शकलें हों, ये नहों कि एक प्रभुत्व वर्ग का उस पर हमेशा उस पर चाप रहे हैं, अभी जाती का जर्गना, कल शाम के बाद मैंचेर परसन, मैंचेर परसन, अब मैं आपका एटेंशन चाहता हूं, कल शाम के बाद इस देश में लोग सब हमें बिल पास ह वाउ से ज़्यादा इस बात की चर्चा हो रही है, OBC के साथ नाइसाफी हुई, इस बात की चर्चा हो रही है, कि जाती कर जर्गना पर क्यो ब्लॉक किया जा रहा है, और मैं यह कह रहा हूं, हमारे CM, वितिश जी और तेजस्वी जी डेप्टी CM, उन्हें ने जाती कर है, पहले एफिडविट कोन लेके गए, सरकार, तुशार में तक हरे होते हैं, सॉलिसिटर जेनरल, यह कहते हैं, कि स्टेट गवर्नमेंट के नोट टू एनी अक्टिविटी लाइक सेंसस, और अक्टिविटी अकिन टू सेंसस, लेकिन शाम तक जब आप रोर होता है, दूस परसन, बस बस जादा नहीं लूँगा, मैंने कई संसोधन दिये हैं, मैडम चेहर परसन, मैंने कई संसोधन दिये हैं, उन संसोधनों पर भी सरकार विचार करें, हाथ जोर के कहता हूँ, आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, घृदाय विशाल रखना चाहिए, छोटे मन से चाहिए, चोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, कैनवास पे बड़ी लकिर खीचिये, और मैं आखरी में एक बात कहके खतम करूंगा, कि गले मिलकर गला दबाने की कोशिश नहों, मैं हम चेहर परसन एक मिनट, एक कविता लेके आया था, उसके पहले गले मिलकर गला ना पाईए, और ये कविता परके खत्म करूंगा और जैहिंद बोल दूँगा, ये ओम प्रकाश बालमी की जी का है, इसमें जो प्रतीक हैं, वो किसी जाती भी शेश के लिए नहीं है, क्योंकि हम सब के अंदर एक ठाकुर है, जो न्यालें में बैठा हुआ है, विश्विद् केरे की, बाजार खेत का, खेत ठाकुर का, बैल ठाकुर का, हल ठाकुर का, हल की मूठ पर हतेली अपनी फसल ठाकुर की, कुवा ठाकुर का, पानी ठाकुर का, खेत खलिहन ठाकुर के, गली महले ठाकुर के, फिर अपना क्या गाउं, देश, शहर, और मैं फिर से वो ठाकुर संसद में है, वो ठाकुर विश्विद्यालियों में है, वो ठाकुर विधाइका को कंट्रोल करता है, इस ठाकुर को मारो जो हमारे अंदर है, जैहिन मैम, जैहिन